So welcome back friends with another video. So friends, इस वीडियो में आज हम पढ़ने वाले हैं फर्स्ट स्टैंडर्ड का सेकेंड लेसन, दूसरे यूनिट का सेकेंड लेसन, जिसका नाम है things in my classroom. क्या? Things in my classroom मतलब चीज़ें जो मेरे classroom में होती हैं। ठीक है, तो लेसन का नाम आपको समझ में आ गया होगा। तो अब चलते हैं उसके नीचे, यहाँ पे कुछ ब्लू लाइन में लिखा हुआ है, ब्लू कलर में, उसे पढ़ते हैं। लुक से एंड लर्न मतलब देखो, कहो और उसे याद करो। ठीक है, लर्न मतलब याद करना। तो देखते हैं क्या है ये। तो ये हमारा एक classroom का फोटो पिक्चर दिया हुआ है, उसमें हमको देखना है कि क्या-क्या हो, होता है। ठीक है, तो सबसे पहले एक classroom के लिए सबसे ज़रूरी होता है एक बोर्ड। क्या? बोर्ड, जिस पे हम टी-, हमारे टीचर्स, आ, कुछ भी लिख कर हमें बताते हैं कि आ, कोई भी मैथ्स का प्रॉब्लम सॉल्व करवाते हैं, एप्पल कैसे दिखता है, उसकी स्पेलिंग क्या होती है, ये सब करवाते हैं। इसलिए बोर्ड का होना ज़रूरी होता है। तो इसमें एक ग्रीन बोर्ड है। कौन सा बोर्ड है? ग्रीन, क्योंकि ये पूरा ग्रीन कलर का है। ठीक है, इसलिए इसे ग्रीन बोर्ड कहते हैं। तो एक, आ, classroom में चौक होना चाहिए। अगर आपके classroom में ग्रीन बोर्ड है तो आपको चौक की ज़रूरत पड़ेगी ही। जैसे बुक होता है और पेन की ज़रूरत पड़ती है, वैसे ही च-, बोर्ड होता है, ग्रीन बोर्ड या फिर ब्लैक बोर्ड, तो आपको चौक की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपके स्कूल में वाइट बोर्ड होता है तो उसके लिए आपको मार्कर की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो अगर आपके पास ग्रीन बोर्ड है, चौक है, तो मिटाने के लिए डस्टर भी होना चाहिए। और दूसरी बात, आपके लिए बेंच भी होने चाहिए। जैसे यहाँ पर बेंच दिए हुए हैं तो बेंच भी होने चाहिए। यहाँ पर आपको काले कलर में कुछ दिख रहा होगा, इसे प्रोजेक्टर कहते हैं। प्रोजेक्टर क्या होता है कि वो, अ, घंटों का काम मिनटों में कर देता है। प्रोजेक्टर में आप कोई भी चीज़ के बारे में अच्छे से डिटेल में पढ़ सकते हैं। अगर मैं आपको बोलूँ कि, अ, रेन जैसा पोएम है, उसको कार्टून जैसा बना के दो, तो कार्टून, अ, वो उसमें आप वीडियो डालोगे वो चलेगा और आपके सामने वो ऐसा चलेगा। ठीक है, जैसे मूवी थिएटर में होता है, एक प्रोजेक्टर की मदद से हमको इतना बड़ा स्क्रीन में अच्छे क्वालिटी में दिखता है मूवी, तो वैसे एक प्रोजेक्टर भी होता है। प्रोजेक्टर स्कूल वालों के लिए ज़्यादा काम में आता है। और यहाँ पर इस, आप देखते हैं यहाँ पे एक टीचर के लिए भी चेयर और टेबल दिया हुआ है, उस पर क्या रखा हुआ है, कंप्यूटर, पीसीयू रखा हुआ है। ठीक है, तो ये चीज़ें हमारे classroom में होनी ज़रूरी होती हैं। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा है, door, window, table, projector, chair, screen, board, computer. देखिए ज़रूरी नहीं है कि, हाँ, ये भी ज़रूरी नहीं। देखिए यहाँ पर आपको विंडो भी दिख रहा होगा, बोर्ड भी दिख, डोर भी दिख रहा होगा, तो ये भी, अब आप डोर क्यों ज़रूरी है? अगर डोर नहीं रहेगा तो आओगे कहाँ से, विंडो नहीं रहेगा तो हवा कहाँ से आएगी ना, डोर नहीं रहेगा इसलिए डोर का भी होना ज़रूरी है, क्योंकि डोर नहीं रहेगा तो ना अंदर आ पाएंगे ना बाहर जा पाएंगे। विंडो नहीं रहेगी तो ना अंदर हवा आएगी अच्छी और ना गर्म हवा बाहर जाएगी, समझ रहे हो। तो ये होता है। देखो टेबल, बोर्ड, स्क्रीन, आ, ये सब होना ज़रूरी होता है।
प्लेस the, ये रहने देते हैं, ये किसी काम का नहीं है। अब देखते हैं question number two, write and label the thing in your classroom. मतलब आपको अब ये लिखना है, आपको लेबल करना है कि आपके classroom में क्या-क्या होता है। तो आपके classroom में बुक होता है, नोटबुक होता है, स्लेट होता है, स्लेट पेंसिल होता है, पेंसिल होता है, स्कूल बैग होता है, रूलर होता है, पेंसिल बॉक्स होता है, इरेजर होता है, क्रेयॉन होता है, टिफ़िन होता है और वाटर बॉटल भी होता है। तो मैं आपको स्लेट का मतलब बताता हूँ। स्लेट क्या होता है, जो ग्रीन बोर्ड आपने देखा था ना पिछले वाले पिक्चर में, उसी को स्लेट कहते हैं। और स्लेट पेंसिल क्या होता है, स्लेट पेंसिल वो होता है, चौक को कहते हैं स्लेट पेंसिल। स्लेट मतलब बोर्ड और स्लेट पेंसिल मतलब बोर्ड का पेंसिल, मतलब चौक से ही तो लिखते हैं ना बोर्ड पर, उसे स्लेट पेंसिल कहते हैं। और पेंसिल बॉक्स तो मतलब आपको पता ही होगा, जिसमें हम पेंसिल रखते हैं। पेंसिल मतलब हमारी वाली पेंसिल, बुक मतलब नोटबुक, ये सब आपको पता ही होगा। और ये रूलर मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। स्केल, रूलर मतलब स्केल होता है। क्रेयॉन मतलब आपने वो ड्राइंग बनाई होगी बहुत बार, उसको कलर करने वाला एक पेंसिल आता है ना, उसे क्रेयॉन कहते हैं। टिफिन, वाटर बॉटल, ये भी आपको पता होगा। अब लेट्स टॉक लिखा हुआ है यहाँ पे। A teacher, Seema please give me your notebook. अब टीचर ने क्या कहा सीमा से, please give me your notebook, मतलब अपनी नोटबुक मुझे दे दो। सीमा ने क्या कहा, हियर इट इज़ मैडम, मतलब ये यहाँ है madam. Teacher thank you, teacher ने क्या कहा, thank you. Seema my pleasure madam, मतलब माय प्लेजर मतलब आ, मेरा सौभाग्य, मतलब मेरी, मेरी किस्मत में था आपको बुक देना, इसलिए सौभाग्य होता है। सीमा, अब बी में क्या है, Seema Swapnil please give me a pencil. अब सीमा क्या स्वप्निल से कह रही है कि मुझे एक पेंसिल, अपनी एक पेंसिल दो। Swapnil here it is Seema. अब स्वप्निल क्या हो रहा है, ये रही है सीमा। सीमा थैंक यू. अब सीमा ने क्या कहा, थैंक यू. और स्वप्निल ने क्या कहा, वेलकम, मतलब कोई बात नहीं, ठीक है। तो अब देखते हैं यहाँ पे गेसिंग गेम करके कुछ दिया है। Tell any three sentence about the classroom thing, मतलब आपको कोई भी तीन सेंटेंस classroom के बारे में कहना है। Ask the children to guess the thing, मतलब अपने दोस्त, ये टीचर्स के लिए, टीचर्स आपको एक स्कूल में गेम खिलाएंगे, उसमें आपको क्या कर, बोलेगी मिस, आपकी टीचर जो भी सर होंगे मैडम होंगी, वो आपको बोलेंगी आपको classroom से रिलेटेड, जो classroom में जो चीज़ें होती हैं उनसे रिलेटेड एक चीज़ तीन सेंटेंस बनाने हैं। For an example it is, it is black, मतलब इट इज़ ब्लैक मतलब ब्लैक बोर्ड आपने देखा होगा, बहुत सारे स्कूल में ब्लैक बोर्ड चलता है, तो आप ऐसा कह सकते हैं इट इज़ ब्लैक। अब यहाँ पे क्या है, it is a, it is rectangular, It is rectangular का मतलब क्या होता है? जो आप रेक्टेंगल, रेक्टेंगल मतलब क्या होता है? देखिए जैसे कि ये आ, जो साइड अपोजिट साइड बराबर होती हैं, अपोजिट साइड क्या होती हैं? बराबर, मतलब जो आमने सामने वाली साइड होती हैं वो बराबर होती हैं और जो आजू बाजू वाली साइड होते हैं वो बड़े छोटे होते हैं। यानी रेक्टेंगल में दो साइड बहुत बड़ी होती हैं और दो साइड थोड़ी छोटी होती हैं, ठीक है, उसे कहते हैं रेक्टेंगुलर। तो classroom या फिर ब्लैक बोर्ड आपने देखा होगा, ब्लैक बोर्ड कैसा होता है? रेक्टेंगुलर में होता है और ऐसे में थोड़ा लंबा होता है, फिर ऐसे ये छोटा सा हो जाता है। It is used for writing, ये किस चीज़ में काम आता है? राइटिंग के काम में आता है। किस काम में? राइटिंग। क्या? Black board. It is white, it is small, it is use for writing on the board. मतलब ये सफ़ेद, ये वाइट है, ये छोटा है और it is use for writing on the board, और ये बोर्ड पे लिखने के काम में आता है। तो बताइए क्या होगा? तो सही जवाब है चॉक, यानी कि स्लेट पेंसिल। स्लेट मतलब बोर्ड और स्लेट पेंसिल मतलब चॉक को कहते हैं, ठीक है। तो आपको ये वाला भी एक्सरसाइज, आपका एक्सरसाइज ख़त्म हो गया, ये आपका लेसन भी ये आपका ख़त्म हो गया। तो अब मैं ऐसे ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें Dream Studytutorials और बेल आइकन को भी ऑन कर देना ताकि हमारे जो वीडियोस हैं सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो ऐसे ही हमारे साथ बने रहने के लिए सब्सक्राइब कर देना और ये समझ में आया है या नहीं समझ में आया जाकर कमेंट में जाकर बता देना, ठीक है। Thanks for watching this video.